हे एवरीवन, कैसे हो सब? Welcome all to the channel. Dear friends, आज के वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यस, because आज के इस वीडियो में हम लोग MinimumWage रेट के इंक्रीज अपडेट के बारे में जानेंगे। फर्स्ट October 2024 को लागू हुए हैं। तो इस वीडियो को, को एंड तक जरूर देखें, बिकॉज आज हम समझेंगे कि VDA रिवाइज होने के बाद MinimumWage रेट कितना इंक्रीज हुआ, इससे कौन-कौन से वर्कर्स को बेनिफिट मिलेगा, VDA क्या होता है। पूरी इंफॉर्मेशन लेने के लिए वीडियो को एंड तक देखें एंड जब इसे वीडियो को LIKE कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। सो माय डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि MinimumWage रेट होता क्या है। लेकिन उससे पहले मुझे एक बात बताओ, कभी ये सुना है कि 100 आउट ऑफ 33 मार्क्स तो लेने ही होंगे, मतलब एटलीस्ट 33 मार्क्स तो लेने ही होंगे पास होने के लिए। तो बस ऐसे ही MinimumWage रेट वो रेट होता है कि एक एम्प्लॉयर को अपने वर्कर को एटलीस्ट इतना अमाउंट तो पे करना ही होगा, मतलब कम से कम वो अमाउंट जो एक एम्प्लॉयर को अपने वर्कर को पे करना ही पड़ेगा, उसे ही हम MinimumWage रेट बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान के चलिए एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री का ये एक अनस्किल्ड वर्कर है। फॉर से जो गवर्नमेंट है ना, मान लो उसने एक फिक्स रखा हुआ है कि minimum wage rate unskilled worker का मान लो 600 रुपये है, तो इट मीन्स अब ये वर्कर जितने भी दिन काम करे इसको MinimumWage रेट जो है एम्प्लॉयर को 600 रुपया तो देना ही पड़ेगा। अब मान के चलो ये जो वर्कर है ये 25 दिन काम करता है, अब MinimumWage रेट कितनी है 600, काम करा इसने 25 दिन, तो इसकी टोटल अर्निंग कितनी होगी 15,000 रुपए। आई होप आप समझ गए होंगे कि कम से कम अमाउंट की इतना तो पे करना ही पड़ेगा, उसी अमाउंट को ही हम MinimumWage रेट बोलते हैं। तो my dear friends, minimum wage rate क्या होता है ये तो आप समझ गए, लेकिन आपके लिए ये भी समझना जरूरी है कि ये VDA क्या होता है। फ्रेंड्स, VDA की फुल फॉर्म होती है वेरिएबल डियरनेस अलाउंस। लेकिन इस पॉइंट को ना मैं आपको बिल्कुल देसी भाषा में समझाऊंगी, उस एग्जाम्पल के साथ रिलेट करना, फिर आप इसका मीनिंग बहुत अच्छे से समझ जाओगे। जस्ट इमेजिन, इमेजिन करना है कि आपकी मम्मा ना आपको हर शाम को 10 रुपये देती है, आप 10 रुपये वाले कुरकुरे लेके आते थे अपने लिए डेली मान लो, लेकिन अब महंगाई हो गई, मान के चलो यार बाजार में 10 रुपये के कुरकुरे आने बंद हो गए, सिर्फ 20 रुपये वाले मिलते हैं। तो मुझे बताओ क्या अब आप 10 रुपए के साथ 20 रुपए वाले कुरकुरे खरीद पाओगे? नहीं, नहीं खरीद पाओगे ना। अच्छा, तो आपने बोला मम्मी मेरे को 10 रुपए और चाहिए, ठीक, एक तो आपकी MinimumWage रेट थी मान लो 10 रुपए, ठीक है। अब आपकी मम्मी ने आपको जो एक्स्ट्रा 10 रुपए दिए हैं, ठीक है, तो वो 10 रुपए क्या है जो मम्मी ने एक्स्ट्रा दिए, वही है VDA। तो क्या समझे आप फ्रेंड्स, VDA वो एक एक्स्ट्रा अलाउंस होता है जो वर्कर को उसकी सैलरी के साथ दिया जाता है। क्यों? अब मुझे बताओ यहाँ पर मम्मी ने एक्स्ट्रा 10 रुपए क्यों दिए? ताकि वो जो बाहर अब कुरकुरे का रेट महंगा हो गया है बच्चा उसको खरीद सके, उसकी परचेसिंग पावर बनी रहे।
समझे? तो ऐसे ही वर्कर को क्या है, सैलरी के साथ VDA दिया जाता है ताकि कि बाहर जो महंगाई की वजह से चीज़ें महंगी हुई हैं वो उनको खरीद पाए। सो आई होप कुरकुरे वाले एग्जांपल से रिलेट करके आप अच्छे से VDA का मतलब समझ गए होंगे कि वो एक अलाउंस जो वर्कर को उसकी सैलरी के साथ दिया जाता है ताकि एक वर्कर की परचेसिंग पावर बनी रहे, ताकि महंगाई के साथ जो भी इन्फ्लेशन हुई है, जो भी ये महंगाई हुई है, उसकी वजह से उसकी कॉस्ट ऑफ लिविंग पे कोई असर ना पड़ सके। अच्छा, तो फ्रेंड्स ये कुरकुरे वाले तो होगी हमारी लेमैन की लैंग्वेज में एग्जाम्पल। अब एक एग्जाम्पल और लो। फॉर एग्जाम्पल एक वर्कर है, राइट, उसकी एक बेसिक सैलरी दस हज़ार रुपये है, लेकिन बाहर मार्केट में चीज़ें महंगी हो रही है इन्फ्लेशन की वजह से, महंगाई की वजह से। तो यहाँ पर अब गवर्नमेंट क्या करेगी, वर्कर को VDA देती है। VDA क्या होता है वो तो आप समझ ही गए। तो अब मान लो उसकी दस हज़ार सैलरी थी, VDA मिला उसको पंद्रह सौ, तो टोटल कितना हो गया, बेसिक सैलरी प्लस VDA ग्यारह हज़ार पाँच सौ। तो ये जो एक्स्ट्रा पंद्रह सौ उसको मिला, ये जो VDA मिला, ये जो उसकी इंक्रीज करेगी अर्निंग, क्यों? ताकि बाहर महंगाई के चलते क्या है उसको फाइनेंशियली सपोर्ट प्रोवाइड की जाए। समझ गए VDA क्या होता है? माय डियर फ्रेंड्स, VDA क्या होता है, minimum wage rate क्या होता है, ये तो आप लोग समझ गए हो। अब बात करते हैं हम अपने मेन टॉपिक की कि जो रिवीजन हुई है VDA की उसके बारे में। सो फ्रेंड्स, 26 October 2024 को ministry of labour and employment के प्रेस रिलीज के मुताबिक उन सभी वर्कर्स को इस रिवीजन का फायदा मिलेगा जो अलग-अलग सेक्टर्स में काम करते हैं, जैसे construction, watch and ward, sweeping, cleaning, housekeeping, mining and agriculture.
बिल्डिंग की
और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये जो वेज रेट्स हैं ना, वो वर्कर्स के स्किल्स और ज्योग्राफिकल एरियाज के अकॉर्डिंगली कैटेगराइज किए गए हैं, जिन्हें हम area A, B and C कहते हैं। तो चलिए फिर फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि स्किल लेवल्स और एरिया के हिसाब से नए वेज रेट्स क्या हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, अनस्किल्ड वर्कर्स के लिए new wage rates, area A 523 rupees basic salary plus VDA 260 बनते हैं 783 रुपीज़ पर डे। इसी तरह से area B and area C के भी न्यू वेज रेट्स आए हैं। स्क्रीन पर आपको semi skilled and supervisory workers के लिए भी शो हो रहे होंगे न्यू वेज रेट्स। इसी तरह से आपको skilled workers and highly skilled workers के भी वेज रेट स्क्रीन पर शो हो रहे होंगे। अब बात करते हैं वॉच एंड वार्ड यानी सिक्योरिटी पर्सनल के लिए नए रेट्स की बात। इन्हें भी आर्म्स के बेसिस पे फ्रेंड्स कैटेगराइज किया गया है। वॉचमैन विदाउट आर्म्स के लिए एरिया ए, एरिया बी और एरिया सी के जो वेज रेट्स हैं वो आपके स्क्रीन पर आपको शो हो रहे हैं। ये जो न्यू वेज रेट्स हैं ये हैं वॉचमैन जो विद आर्म्स के साथ काम करते हैं। नेक्स्ट है rates of VDA for employees employed in loading and unloading in Goods sheds, parcel offices of railways, other goods sheds, godowns, warehouses and other similar employment.
friend
Number 3, docks and ports. Number 4, passengers and goods and cargo carried out at airport, both international and domestic, are as follow, जैसे कि आपको स्क्रीन पे शो हो रहे हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है स्टोन माइन वर्कर्स के लिए MinimumWage. स्टोन माइंस में काम करने वाले वर्कर्स के लिए new minimum wage rates कुछ इस तरह से हैं जो आपको आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं। Excavation and removal of overburden with 50 metre sledge, 1.5 metre lift, soft soil, soft soil with rock and rock के वेज रेट्स आपको स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे। इसी तरह से removal and stacking of rejected stones with 90 metre sledge, 1.5 metre lift. Next, stone breaking या क्रशिंग। तो फ्रेंड्स, ये वेज रेट्स हैं जो न्यू आए हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्वीपिंग और क्लीनिंग वर्कर्स के MinimumWage के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये जो आपको स्क्रीन पर शो हो रहे हैं ये है स्वीपिंग और क्लीनिंग वर्कर्स के MinimumWage rates. लेकिन friends, the employment of manual scavengers and construction of dry latrines act 1993 के तहत जो है, इस एक्ट के थ्रू जो मैनुअल स्कैवेंजिंग एक्टिविटीज हैं उनको स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट किया गया है। अच्छा, तो अब आप लोग ये सोच रहे होंगे ना कि VDA को कैलकुलेट कैसे किया जाता है। तो हर छः महीने में क्या है, VDA को रिवाइज किया जाता है। सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेसिस पे VDA को कैलकुलेट किया जाता है। फ्रेंड्स, सीपीआई में चेंज देखते हुए ही गवर्नमेंट क्या है, VDA increase करती है ताकि इन्फ्लेशन जो महंगाई है उसका इम्पैक्ट न्यूट्रल रहे और जो वर्कर्स हैं उनकी परचेसिंग पावर बनी रहे। सो फ्रेंड्स, ये थे फर्स्ट October 2024 को लागू हुए new minimum wage rates की सारी information. लेकिन अगर आपको और भी कोई information चाहिए या कोई डिटेल चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अपकमिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।